Hi YouTube, this is Dev and I welcome you all to All About Pets. आप सभी का स्वागत है All About Pets में। और आज इस वीडियो में हम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो दवाइयाँ होती हैं आपके बर्ड्स के लिए, उसके बारे में आज हम बात करेंगे। और कौन-कौन सी ऐसी दवाई है, कौन-कौन से ऐसे मिनरल्स या विटामिन्स है जो आपको रखने चाहिए, उसके बारे में मैं बात करने जा रहा हूँ। तो अगर यहाँ पे आपको आ, कुछ दवाइयाँ दिख रही हैं, इसके अलावा भी मैं कुछ और दवाइयाँ आपको बताऊँगा और कौन मतलब कौन सी दवाई किस काम की आती है उस बारे में भी मैं बात करूँगा। तो सबसे पहले गाइस नियोपेप्टाइन भी बात करते हैं। तो ये, ये जो नियोपेप्टाइन है ये स्पेशली आपको तब हेल्प करता है जब या तो आपका बर्ड बीमार हो और उसको हैंड फीडिंग की ज़रूरत हो, या फिर आपके पास कोई छोटा बर्ड का चिक है उसको आप हैंड फीडिंग करा रहे हो, ठीक है। तो क्योंकि स्टार्टिंग में अगर आप हैंड फीडिंग कराते हैं तो जो जितना मैंने नोटिस किया है जल्दी इनको डाइजेस्ट नहीं होता है फूड, कई बार लूज मोशन भी हो जाता है आपके बर्ड्स को। तो इस केस में अगर आप न्यूपेप्टाइन के ड्रॉप्स डाल देते हैं, एक दो ड्रॉप डाल देते हैं, तो उससे क्या होता है कि जो उनका जो डाइजेशन होता है आपके बर्ड्स का वो ठीक हो जाता है, right. It helps in better digestion, digest जल्दी करता है फूड को। अब बात करते हैं यहाँ पे सिफ्लॉक्स की। तो गाइस ये तो, ये भी एक ह्यूमंस के लिए ही बना बना हुआ है ये दवाई, फिर भी आप अपने बर्ड्स के लिए यूज़ कर सकते हैं। कई बार बर्ड्स को आँखों में या फिर कुछ चला जाता है, आप देखते हैं कि आँखों आँखों से वाटरी आइज़ हो जाती हैं, कई बार आँखों में कुछ लग जाता है जिसकी वजह से उनकी आँखों में थोड़ा बहुत इन्फेक्शन हो सकता है। तो जैसे ही आपको इन्फेक्शन पता लगे, आपको आपका बर्ड अपनी आँखों को रब करता हुआ देखे किसी केज के फ्लोर पे या फिर स्टिक पे, तो आप प्लीज़ उसको सिफ्लॉक्स का यूज़ करें। ये आई ड्रॉप है, आई उस, उनके आइज़ में आप डाल सकते हैं और इससे दो तीन दिन में आपका बर्ड एकदम ठीक हो जाता है। मेलोनिक्स की मैं बात करूँगा यहाँ पे, तो गाइस मेलोनिक्स ये जो दवाई है ये है इंटास की, और ये मेलोनिक्स किस किस टाइम पे हेल्प करती है मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ। अब सपोज़ कीजिए आपके बर्ड को काफ़ी ज़्यादा चोट लग गई है, आ, कई बार, या फिर ये भी होता है कि आपके बर्ड का कोई पाँव है वो टूट गया है, काफ़ी ज़्यादा घायल हो गया आपका बर्ड, उस केस में आप ये ओरल सॉल्यूशन है, ओरल सॉल्यूशन मतलब आपको इसको इसका एक ड्रॉप डाइल्यूट करके पानी में आपको अपने बर्ड्स को खिलाना पड़ेगा। और कितना आपको पिलाना है वो डिपेंड करता है आपके बर्ड्स के साइज़ पे, उनके बर्ड आपके बर्ड के एज पे, आपके बर्ड के म्यूटेशन पे, सब कुछ डिपेंड करता है, राइट। आपके पास छोटा बर्ड है, बड़ा बर्ड है, लेकिन और इससे क्या होगा, जो बर्ड का जो दर्द होता है, अब किसी का पाँव टूटा है, किसी को बहुत ज़्यादा चोट लगी है, खून बहे जा रहा है, तो ऑब्वियसली उसको दर्द बहुत ज़्यादा होगा, भले ही वो शो ना करे। तो ये दर्द कम करने में और स्पेशली अगर हड्डियों में दर्द है तो उस चीज़ को कम करने में ये मेलोनेक्स आपकी हेल्प करती है।
एक और दवाई है यहाँ पे, ये कैप्सूल्स हैं। कैप्सूल में जो है कैप्सूल को फोड़ के इसमें से जो एक लिक्विड निकलता है वो आप अपने बर्ड्स को पिला सकते हैं। ये है ओरासॉल। ओरासॉल कैसे हेल्प करता है आपको? ओरासॉल आपके बर्ड के हेल्थ को आ, सही करने में हेल्प करता है, जल्दी रिकवर करने में हेल्प करता है। अगर आपका बर्ड बीमार है तो उसकी जल्दी रिकवरी करने के लिए आप ये दवाई यूज़ कर सकते हैं। फिर हमारे पास है स्पिरिट, ठीक है, ये आपको हर मेडिकल शॉप पे मिल जाएगा। ये कैसे हेल्प करता है कि आपके बर्ड को किसी, कई बार ऐसा होता है कि कोई बिल्ली आ जाती है, वो आपके बर्ड को मार तो नहीं पाई लेकिन उसको काफ़ी ज़्यादा चोट पहुंचाती है। और बिल्ली के नाखून में, उनके उसके मुंह में काफ़ी सारे बैक्टीरियाज होते हैं, जिनको आप क्या कर सकते हैं कि आप रुई में थोड़ा स्पिरिट लगाइए और उसके बाद उस मतलब जो घायल जगह है उस पर आप रब कीजिए, तो उससे क्या होता है कि जो बैक्टीरिया होता है वो इससे हट जाता है, राइट। तो कभी भी आपके बर्ड को चोट लगे, काफ़ी ज़्यादा चोट लगी हो, तब तो आप खैर यूज़ नहीं कर सकते, बट हाँ अगर आपको लगता है कि आपके बर्ड को इन्फेक्शन हो सकता है तो उसको प्लीज़ आप स्पिरिट से आप उसको साफ, उस घायल जगह को साफ़ कर सकते हैं। ये इन्फेक्शन होने से रोकता है। अब यहाँ पे मैं बात करने जा रहा हूँ एक सप्लीमेंट की। यहाँ पे मेरे पास है ग्रोवेल का ग्रो बी प्लेक्स। तो ये कैसे हेल्प करता है आपके बर्ड को? ये मिनरल दे आपके बर्ड्स के लिए काइंड ऑफ मल्टीविटामिन है ये, ठीक है। आपके बर्ड के फेदर के लिए अच्छा है, फेदर ज़्यादा ग्रो करते हैं इससे, राइट। इसमें जो इसके देखिए आपको कितना देना है कितना नहीं देना है यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं क्या डोजेज है क्या नहीं है, वो आप देख लीजिएगा। एंड उसके बाद कंपोनेंट्स इसके ये रहे, बूस्ट करता है इम्यूनिटी को, वीकनेस कम करता है। आपके बर्ड के अगर चिक्स हो रखे हैं, ठीक है, और उनको अगर आप चाहते हैं कि अगर वो हेल्दी हों आपके चिक्स, आपके बर्ड के चिक्स, आपके बर्ड के चिक्स जो है अच्छे से बड़े हो जाएं, अच्छी ग्रोथ हो उनकी, हाइट वाइट उनकी आगे जाके बढ़े, तो इस केस में आप grow grow B plex use कर सकते हैं, ताकि आपके जो आपका जो ब्रीडिंग पेयर है वो भी सही रहे और जो बच्चे निकले हैं वो भी हेल्दी हों और आगे जाके उनकी ग्रोथ अच्छी हो। अब एक और दवाई है मेरे पास जो अगर आप ब्रीडर हैं या फिर आप अपने बर्ड से ब्रीडिंग ले रहे हैं तो आप यूज़ ज़रूर कीजिएगा। इसका नाम है ग्रो कैल डी, राइट। ये कैसे हेल्प करता है? ये गाइस कैल्शियम है, एक लिक्विड है, इसको आपने मिलाना मिला, पानी में मिला के आप, आपके बर्ड को देना होगा। स्पेशली अगर आपका बर्ड थोड़ा एजड है या फिर उनकी आप लगातार उनसे ब्रीडिंग ले रहे हैं तो उस केस में आप इस दवाई को ज़रूर यूज़ कीजिए। इससे क्या होता है कि आपके बर्ड के एगशेल्स को ये मजबूत करने में हेल्प करता है, आपके बर्ड्स के बोन को ये स्ट्रॉन्ग रखता है। साथ में जो अगर आपके बर्ड्स हेल्दी हैं तो ऑब्वियसली उनके जो चिक्स होते हैं वो भी अच्छे निकलेंगे। अब अगर आपके बर्ड के अंदर कैल्शियम की कमी हो जाए तो क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। जो एगशेल होता है वो काफ़ी ज़्यादा पतला हो जाता है, राइट राइट और उससे उसमें जो है बच्चे अच्छे से ग्रो नहीं कर पाते हैं।
कई बार ये होता है कि आपके बर्ड को एक बाइंडिंग हो जाती है क्योंकि एग शेल मजबूत नहीं हुआ। अगर एग शेल मजबूत होता है तो उससे बर्ड जो है आराम से एक पास कर सकती है, लेकिन अगर एग शेल मजबूत नहीं होता है तो बर्ड एग्स पास नहीं कर पाती सही से, और उनकी, उनके अंदर कैल्शियम की कमी तो होती ही होती है, तो उससे भी उनको दिक्कत होती है। तो ये सारी दवाइयाँ हैं। साथ में आप एक और आप काम कर सकते हैं, कई बार काफ़ी ज़्यादा जब चोट लग जाए, ठीक है, और डॉक्टर कई बार मना करते हैं कि आपको स्पिरिट नहीं देना है, क्योंकि छोटे बर्ड्स में ना अगर उनको पहले से ही बहुत ज़्यादा चोट लगी हो और अगर आप उस चोट को, उस गंभीर चोट को अगर आप स्पिरिट से साफ़ कर रहे हैं तो उससे हो सकता है कि उनको एक अटैक आ जाए, क्योंकि स्पिरिट आप जब भी लगाएंगे ना किसी चोट पे तो उनको जलन होती है बहुत ज़्यादा, चाहे ह्यूमन बॉडी हो चाहे कोई भी हो, उनको ऑब्वियसली जलन होगी। तो स्पिरिट के जगह डॉक्टर बोलते हैं आप सैवलॉन यूज़ कीजिए या डेटॉल यूज़ कीजिए। तो ये दोनों चीज़ें आप यूज़ कर सकते हैं। और ये चीज़ें मैं अपने पास रखता हूँ, हैंडी रखता हूँ। ये चीज़ें मुझे हेल्प करती है अपने बर्ड्स को हेल्दी रखने में, या फिर कोई इमरजेंसी हो जाती है, किसी को चोट लग जाती है तो उसको ठीक रखने में। एंड आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आगे मैं वीडियो बनाते रहूँगा। And I am really sorry कि एक टच जो है मेरे सब्सक्राइबर्स के साथ एकदम कट सा गया है, मैं रिप्लाई नहीं कर पा रहा हूँ किसी को, फेसबुक पे कमेंट नहीं, कमेंट पे रिप्लाई नहीं कर पा रहा हूँ, मैं आपको इंस्टाग्राम पे आंसर्स नहीं दे पा रहा हूँ। दैट इज़ ऑल बिकॉज कि मेरे पास बहुत ज़्यादा काम है फ़िलहाल and I am very busy right now, इसलिए मैं वीडियोस भी ज़्यादा नहीं डाल पाता। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मुझे ऐसे ही प्यार देते रहिए guys. Happy wedding, bye bye.